कि यदि पिता की लगन कुंटलि या पिता की जन्म कुंटली हो, तो भी ठीक है यदि पिता κάν से नहीं है तो पिता की जन्म कुंटली हम लोग कैसे कुंडली है आपके कुंडली के अंपर नंबर है है कि पिता के लगन कुंडली के अश्टम भाव गत रासी नहीं था जो अश्टम हाव में राशी है वही रासी यदी पुत्र का लगन हो या संतान का लगन हो या पिता के कुंडली का अस्टमभाव का स्वामी या पिता के कुंडली का अस्टमभाव का स्वामी लगन में बैठ जाए तो जातक के पिता के लिए यहां मिद्व तुल कस्टले का राता है पिता के पिता के लगन कुंडली के अच्टम भाव में जो रासी है यदि उसी रासी का लगन संतान के कुंडली में हो या संतान की या पिता के कुंडली के अच्टम भाव का स्वामी संतान के लगन में बैठ जाए तो यहां पिता के लिए मिद्व तुल कस्ट लाकर देता है या तो पिता को मिद्व तुल कस्ट देगा अन्य था यहां जो बालक है वो कम उम्र में ही पिता के उत्तरदाईतों को संभाल लेता है यहां अपने पिता के इतने उत्तरदाईतों हैं पिता के इतने करन हैं उन सभी कर्मों को यहां स्वयम संभाल लेता है ठीक है कुना जब जन्म कुंडली में चतुर्थभाव के स्वामी की दसा हो सनी सुभ गोचर में हो अर्था सुभ अस्थान में सनी का गोचर हो रहा हो जैसे ठीकंद्र आतिकोन में गोचर हो तो जातक को जातक के पिता से या स्वयम के परियत्न से लाव होता है एक हमारा निवेदन आप लोगों से है आप लोगों इतने भी साइंस को पढ़ेंगे अखार इससे आप आगे आप लोग नशत्य की बहुत साज़ परिती है उसे समझेंगे कोटक चकर को समझेंगे लेकिन अश्टक बर्ग को एक मेन विशय अपने जीवन का बना कर चलिएगा यदि इस पर आपका कमांड हो गया इस पर आपकी एक पकड़ बन गई और दसा लगन पर आपकी एक पकड़ बन गई तो यह मान के चलिए कि आप बहुत सर्वस्ट्रेश्ट एक जोतिसी बन जाएंगे क्योंकि अश्टक बर्ग को इतना ज्यादा समझेगा उतना ज्यादा ही यह आपको और कुछ देते चला जाएगा क्योंकि अंको कहा ही खेला इसमें बुख्रा यदि चतो थभाव के स्वामी की दसा हो सनी सुभ गोचर में हो तो जाटक को पिता से या स्वैम के परियतनों से लाव होता है चतो थभाव का स्वामी यदि लबन में या इंग्याट्वे भाव में हो या चंडर्मा से इंग्यार्वा अर्षात इनके कंप्ली में चंडर्मा कहां बैठा है चंद्रमा मेश रासी में बैठा है तो मेश रासी से गिनिये कहां 11 जाएगा 11 जाएगा अस्टम भाव में तो यदि अस्टम भाव में कौन बैठा हो चतुत भाव का स्वामी अर्था सुक्र अस्टम में बैठा हो या लगन में बैठा हो चतुत का स्वामी इनके कुंडली में लगने में चला गया, तो इस इस्थिती में जातक को विशेश सुख के प्राप्ती के योग होते हैं, यदि चतुत भाव का स्वामी चंद्र कुंडली में दसंभाव में हो, तो बार पिता का विशेश आदर करने वाला होता है, अब चंद्र कुंडली अथा चंद्रमा से दसं में, तो इनके कुंडली में चंद्रमा से दसं में सब्तम का स्वामी गया, नहीं गया, यदि लगन कुंडली बनाते हैं, तो चतुत भाव में कौन सी रासी आ जाएगी, यहाँ पे कौन सी रासी मिलेगी हमें, सात्वी तुला मिलेगे तुला का स्वामि कौन है शुकर है तो चंधेमा को हमने लगन माले चंधेमा आउना को लगन बनाने के बाद यती दसम अर्ठात यहां पे शुक्र वैठा हो ठीक है यहां दसम में शुक्र बैठा हो तो यहां ऐसा बालक ऐसा वेक्ति अपने पिता का विशेश आदर करता है पिता के लगन या चंड्रकुंडली का त्रीतिय भाव में बैठा रासी यदी पुत्र का लगन या रासी हो तो ऐसा जातक पिता के ध्वन पर आश्रित होता है जैसे यहां कुंडली है तो इस कुंडली में लगने से तीसरा भाव लगने से तीसरा भाव कौन हो गया तीसरा अब यहां जो अंक है छे यदि इनका कोई पुत्र हो और पुत्र के कुंडली में छे नंबर की छे नंबर लगन बन जाए या चंद्रमा यहां बैठा है तो चंद्रमा से तीसरा तीन नंबर है या तीन नंबर का लगन कौन शनतान के कुंडली में शे या तीन का लगन सन्तान के कुंडली में इनके कुंडली के अंतरदग बने तो इनका जो संतान होगा वो इनके ही धन पे आस्तित होगा अर्था चंद्रमा से या लगन से त्रीतिय भाव में जो रासी है बही रासी यदी जातक के संतान के लगन बन जाए या जातक के संतान की वो रासी बन जाए लगन और रासी तो समय जाए लगना था पुथा भाव में चला जाए बह रासी या बहरासी संतान बूस रासी में चंद्रमा संतान की कुंडली में चला जाए ठीक है तो इस इस्थिति में ऐसा जातक पिता के धन पे आस्दिल होता है पिता के जन्व लगन या रासी से दसम रासी में जन्व होने पर यह जो पॉइंट यह सभी है न वह बहुत ही मार्के बहुत ही बहुत ही बहुत ही बहुत ही पॉइंट है और इन सभी पॉइंट जितने ही पॉइंट आप लोग अस्टक वर्ग में पढ़ेंगे बस अभी रासीयों पे ही निर्धारी तर पिता के जन्व लगन या रासी से दसम रासी में जन्व होने पर बेखती पिता के समान स्वरूप और गुनवाला होता है जैसे इस कुंडली में यह लगन कुंडली है लगन कुंडली से दसम में कौन सी रासी आ गई मेश रासी आ गई अब यहां चंद्र बैठें अब यह रासी हो गई मेश रासी इनकी हो गई तो मेश रासी से दसम मेश रासी दसम कौन हो गया मकर हो गया बिल्कुल इनके जैसा ही गुनवाला और स्वरूप वाला होगा आगे यदि जन्व कुंडली में स्वयम का दसमेश अर्ठा किसी भी कुंडली यसे या कुंडली आप देख रहे हैं तो स्वयम का दसमेश लगन में हो या अपने पिता का दसमेश अर्ठा के जन्व कुंडली के दसम्भाव का स्वामी लगन में हो तो जातक अपने पिता से बिशेश स्रिफ्ट होता है जैसे इस लगन कुंडली है तो इस लगन कुंडली में दसंभाव का स्वामी दसंभाव में कौन सी रासी है? दस्वी रासी है दसंभाव का स्वामी कौन है? सनी है वह बैठा कहा है? लगन में बैठा है या पिता के कुंडली का दसंभावता स्वामी लगन में चला जाए तो ऐसा जातक अपने पिता से स्ष्ट माना जाता है थात यानि पिता से स्ष्ट वो अपने घर में हो गाएगा गुन में बद्ध्या में और सभी चीजों में काज़चित्य में वहाँ अपने पिता से स्थिश्क होता है यदि पिता की जन्म कुंडली नहीं है तो वहाँ पे आप दसम भाव को आप नौम भाव को आप लगन बना लिया और नौम भाव को लगन बनाने के बाद दसम भाव का स्वामी कौन हो गया बुद्ध हो गया तो बुद्ध यदि इस कुंडली में यहां बैठे होते हैं तो क्या होता यहीं स्योग का निर्वान कर रहा होता लेकिन यहां ऐसा नहीं है तो इस्योग का निर्वान नहीं हो रहा है लेकिन सार ही इसमें एक तो बनाना सरीस में तो दसवे का सवामी लगन में के दोनों चीज़े says, तो दोनों रूल हमें देखना है ठीक है कि एक रूल हमें हमिल रहा है तो दूसरह वहां बात नहीं कर रहे लेकिन यहां पर प्रस्मिशिन न्याव उठ सकता है कि मान लीजिए एक मेर्टा हो जी समय जी एक रूल तो हमें यहां मिल रहा है लेकिन मान लीजिए कि किसी के कुंडली में यहां रूल नहीं मिल रहा हो ठीक है तो उसे तो यह समस्या हो जाए कि मिरे नहीं है तो पिता कुंदली न होने पर हम यहां पर नवाम को लगन मानकर पिता की कुंदली मान सकते हैं इस रूल को ध्यान में रखेंगे सुर्यास्टक बर्ग में जिस रासी में हमें सुन्न मिल रहा हो जैसे या कुंडली है ठीक है सुर्यास्टक बर्ग यहां है तो जिस रासी में हमें सुन्न मिल रहा हो इसमें कहीं हमें सुन्न तो नहीं मिल रहा है लेकिन सबसे कम अंक हमें कहां मिल रहे हैं वो हमें देखना है और जहां हमें सबसे कम अंक मिल रहे हैं, उस महीने हमें किसी भी सुभकादे को नहीं करना है, कितना भी अच्छा योग हो, कितना भी अच्छा कुछ चल रहा हो, मोहलत हो, लेकिन उस महीने हमें सुभकादे नहीं करना है, जैसे आपके कुंडली के अंतरगत, इन महीनों में आपको सुभकार बरजित करने हैं किसी भी सुभकार को आपको नहीं करना है कब जब शुद्रे सिही रासी में हो जब सुद्रे कंण्या रासी में हो जब सुद्रे कुम्भ रासी में हो और जब सुद्रे मीन रासी में हो जैसे अभी मीन में सुद्रे थे एक दो दिन पहले सुद्रे चेंज हुए है मार्च से 15 अप्रेल मीन में राते हैं इसमें आपको सुभखार्णे करने हैं क्योंकि यहां के कुंदली के लिए यहां को लेकर नहीं आया लिए इन महीने आपको नहीं करना है उससे पीछे तो फरवरी से 15 पंद्रा मार्च 11 नंबर राशी में शुरत हैं वह आप गोचल से देख सकते हैं कौन से राशी में शुर्य हैं अभी 15 अपरयल से स्वेम् में अधिक थीक फिर फंद्रा मैं से विशन में चले जाएंगे तो वैसे आप आगे इसे ले जा सकते हैं तुझे अगर विवा या कोई भी मंगल खित्य आजीवन नहीं करना है इसे ध्यान में रखिए या आपकी कुंडली या किसी भी कुंडली हो मतलब सर्थ या आपकी कुंडली के अंतरगत यह चीजें मिल रही है यदि किसी भी कुंडली जैसे कि हम किसी कुंडली को लेते हैं जैसे इस पुंडली को ले दो इसे जैसे कमली में धेखे आप इस कुंडली में हमें यहां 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 इन चार अस्थानों पर हमें अच्छी अवस्था नहीं दिख रही है अंदर मार्च से पंदरा पर्ल पंदरा फर्वरी से पंदरा मार्च मकर में कव आते हैं 14 जन्वरी को 14 या 15 जन्वरी को सुर्वर्य मकर में प्रवेश करते हैं ठीक है पंदरा कि दिसंबर से पंदरा जन्वरी तक सुर्वर धनू में होते हैं कि उससे पहले सुर्वर ब्रिश्चिक में होते हैं ठीक है एक बहुत ही अच्छा कॉंशेप्ट है उस पर हम बात करेंगे अभी इसे इंडिकेट कर दें आपको यह जो बेक्ति है इस बेक्ति का बिवा इस बेक्ति का बिवा जब सुर्वर आठवी रासी में थें तो संपन्न हुआ है बीस मौंबर हो अर्था जब सुर्वर आठवी रासी में गोचर में थें उस्वा तो उसमें सभी नहीं है सर फिर तो जी आठवी रासी में ना पर चार अंक ठीक है वो समस्या दायत नहीं है ने चार को भी आपने घेव दिया इसलिए घेरा है कि वहां जब चौथे रासी में सुर्वर थें तो इस आठवी रासी में जब सुर्वर थें तो इस जातिकार का विवास उंपन्न हुआ है तो इस जातिका का विवा संपन्न हुआ है ठीक है अगले रूल के अंतरगत सुर्यास्टक बर्ग में जिस रासी में हमें विशेश बिंदों मिल रहे हूं अर्था विशेश अंक मिल रहे हूं मिल रहे है इस सुर्यास्टक के अंतरगत 9 की रासी में दसवी रासी और कहीं विशेश तो उस सौर मास में यदी मुहुत आपको नहीं भी मिल रहा हो अर्था मुहुत नहीं मिलने का मतलब है कि गुरू और सनी अच्छे अस्थान में गोचर नहीं कर रहे हों त्रिक भाव में गोचर कर रहे हूं तब भी आप अपने किसी भी सुभकारे को को इन महीनों में कर सकते हैं कौन-कौन सा महीना दिसंबर और जनवरी यह पंद्रह दिसंबर से पंद्रह फरवरी तक आप किसी भी सुभकारे को कर सकते हैं अप्ली के बलाप के लिए को इसमस्या दायक वो नहीं होगा ठीक है अब हम बात करने इस लाश्टक बढ़के बारे में सब्सक्राइब इतना कुछ समझा उस पर भी हम सर्चा आगे चल के करेंगे सबंधित प्रशनों तो बताएए उसके बाद हम लोग चंडर के भी नाश्टक या चंडर के अश्टक पे चलेंगे तो जैसे कि इसमें जो सुरिज से पिता को देखते हैं तो इसते तो जो पिता का एफेक्ट है उस पिता उसके वक्ति के नहीं है तो जो उसके मान सम्मान में भी यह चोट पहुचा सकते हैं तो ना देखकर हम सारी चीजों को देख सकते हैं इस नवम भाव को इसलिए लिया गया है हम किसी भी चीज को नवम भाव को सोद्रपिंड से गुना करके 27 से भाग देकर हम निकाल सकते हैं उसमें यदि गोचर में किसी ही प्रकार वहां पर जैसे आपके कुंडली में जो मुझे यह स्परन है पुर्वा भाद्रपर विशाखा और पुर्ण वसू पुर्ण वसू इन तिन नशत्रों में यदि सनी गोचर करेंगे तो आपके लिए वो समस्या दायक होगा तो इन में गोचर में आपको सरकार समस्या हो सकती है इस इतनी सारी चीजें आपको यहां से दे सकता है आगे चंड्राश्टक वर्ग में हम फिर वहीं से आगे से चलेंगे अर्खात सब्सक्राइब करेंगे क्योंकि यहां पर कैसे क्या काम करेगा तो प्रैक्टिस महारुक जाएगी तो सब्सक्राइब करेंगे को तिकों सोधन के नियम को आप सभी को पटा है इसका तिकों सोधन करके आप लोग बताते जाएए कि सबसे पहला नियम ही है ना कि सबसे कम अंक तीनों में से कहीं भी मिल रहा है तो उसे घटा देंगे त्रिकों सोधन में पहले वजाएगा 159 यह पास नो के अंतलगत आप देखिए आपको अंग कितने कितने मिल रहा है एक में छे पाच में आपको 2 मिल रहा है नौ में चार मिल गा रहा है ठीक है चार जिरो चार शुने और दो रुख जाएए रुख जाएए एक मिल गया चार यहां आपको मिल गया सुन यहां आपको मिल गया दो ठीक है उसके बाद दो छे दस में जाएए दो छे दस में आप जाएंगे दो छे दस दस दो में साथ छे में पाच और दस में पाच तो यहां कि दो आ गया यहां सुनने आ गया और यहां सुनने आ गया पर तीन साथी गारा चार पाच और छे तो सबसे कम तहां चार हमें मिल रहा है तो यहां सुनने यहां एक और यहां हम मिल गया दो अब चार आठ बारा तो चार आठ बारा में एक दो और दो तो यहां सुनने यहां एक और यहां एक यहां हो गया हमारा यहां यहां जो जीरो जीरो है वहां दिख देंगे हैं उसके बाद दूसरा आ गया एक ही ग्रह की दोनों राशियों में यहां हो तो उसका कोई सोधनी होगा तो एक ही ग्राह की दोनों राशियों में कहीं आपकी कुंडली में इग्राह नहीं दिख रहे हैं ठीक फिर तीन और छे पर आगए दो और साथ पर जाते हैं दूसरी और साथी वी राशी एक मिना टूक जाएए आपकी कुंडली जो है उससे रिवस्थित कर दें जे पात्विय में कोई नहीं है छठा छे और तीन छे और तीन में कोई नहीं है दोनों में संख्या में क्या मिल रहा है दोनों में संख्या सुनने ही कर देंगे पिर साथ और दो में देखेंगे तो साथ और दो में हमें क्या हो रहे हैं साथ में हमें एक और दो में मिल रहा है दो दो और दोनों में रह नहीं है एक और आठ यहां हमें मिल रहा है एक और दो और दूसरी वात क्या है है यहां पर संख्या दोनों की अलग-अलग है तो जहां एक है वहां हम दो लिखेंगे जहां दो है वहां एक लिखेंगे कि यदि संख्या दोनों की अलग-अलग हमें मिल रही है तो बड़ी संख्या को चोटी संख्या में हम बदल देंगे ठीक है कि यदि दोनों में से किसी में कोई ग्रह हमें नहीं मिल रहा हो संख्या अलग अलग दोनों में 메िंटि दोनों में कोई ग्राइण हो और संख्या बराबर हो तो दोनों को एक और दो चेंज हो जाएगा जहां दो है वहां एक आजाएगा जोहां एक है वहां दो आजाएगा उसके बाद आठ और एक में ग्रहा है आठ में ग्रह नहीं है ग्रह वाली रासी के संख्या हमें कम मिल रही है ग्रह वाली राती के संख्या हमें ज्यादा है ज्यादा है ज्यादा है ज्यादा है ज्यादा या उससे बरावर हो तो उसे हम तो शुनने और चार्ट को सबसके बारे में और अधिन रहाले संख्या मिल रहा है बिना गरहावाली रासी के संख्या में कम रह है बिना गरहावाली संस्था कि रासी इस संक्याँ में जो है डर वाली रासी की शंख्या कम है और भीनां ग्रह वाली चीरीफ यह की तो पर देगह ठीक है अब 10 और 11-10 और 11 में हमें ए नहीं मिल रहें और चाहिए तो नहीं कोई बचा नहीं बचा तो यह बताइए नहीं कोई रहेगा ना और यह जो नौ बारा में आपका दो रहेगा और बारा में तो सुनने हो जाएगा एक रहेगा जैसे रूल क्या कहता है इसलिए जैसे अभी हम क्या करते कि कादीपत्त सोधन को ना करके आगे हम लोग सीधा प्रेडिक्सन पर आ सकते थे लेकिन हम इसलिए हर भाव को सोधन कर क्या काथा है ड्रूवाली रासी की संख्या कम हो जड़ा है आपकि प्रा करला कर देंगे तो यहां हमें बीनना ग्रह वाली रासी की संख्यां में कम मिल रही है जर्वारी भानि रही हैं में यहां पर सुनना आजाएगा तो सुनना आजाएगा उप्धार आगे बढ़ते हैं आगे हम निकालेंगे इनके सोध्य पिंड को लासी गुनाकर आप लोगों को ध्यान में है अस्मरान है क्या रासी गुनाकर है कोई बात नहीं हम लोग मेस से शुरू करते हैं ठीक है मेस में हमें अंक मिले चार और मेस का गुनाकर है वो साथ है तो हमें अठाइस आ गया ठीक मित्व मित्वoples को सुन्ने मिलां आगे बढ़ेंगे करत को सुन्ने मिलां अगे ऑगे ठीक है कन्या को सुन्ने मिला है आगे बढ़ेंगे थी नंबर थासी को को हमें असाट आ गया कि गया, 10 को सुनने मिला है एक ग्यारा के प्राप थंक को है और इक ग्यारा ना कर इक ग्यारा है इस मिल गए ऑर फिर वारा को सुन नहीं मिल रहा है तो इसे हम जोड़ लेंगे लिए बानवे नाइंटी टुए यह एक वाद देख लीजिए रासी पिंड़ लासी पिंड़े ही है नाइंटी टू है जेगा एक वाद अगे बढ़ेंगे अजलों जाएंगे अब गुनाकर के अंतरगत जहां जहां वैठें तो मेश में आपके चंड्रमा और व्मंगर हैं दो चार है तो चार को हम पहले चंद्रमा के गुना करेंगे तो यहां पर 32, 32 आ गया उसके बार फिर हम आगे बढ़ेंगे आपका आगे फिर चाल नमबर राश्टी में आपके 0 लेकिन वहां 0 सुनने हमें पर आप तंक मिला है आगे बढ़ जाएंगे बिच हमें बुद्ध मेलें वहां भी सुनने आगे बड़ेंगे सुने मिल रहा है तो दो को हम पास से गुना करेंगे दस आ गया है सिरह में कहीं कोई लाह नहीं मिल रहा है यह मिल रहा है 20 32 और बाब सब्सक्राइब दोनों को जोड़ देंगे एक सोचोवन अब यहां जो एक सोचोवन है 154 है यहां हमें सोध्ध पिंड प्राप्त वार ठीक है अब आगे बढ़कर जो खलादेश है यहां असमन रखिएगा कि आपको त्रिकों सोधन सामने दिख रहा है कि अधिपत्ते सोधन को कौपी में नोट कर लिया अगे हम खलादेश पर बढ़ेंगे खलादेश क्या कहती है उससे समझते चंद्राश्टक बर्ग में यह जो चंद्राश्टक बर्ग है है अब चंद्राश्टक बर्ग को बनाने के लिए आपका सुद्रेका तो बर्ग स्वेम बना हुआ है आपके लगन कॉंडली से हुआ लेकिंग चंद्राश्टक बर्ग को बनाने के लिए आपको थोड़ी महनत करनी पड़ेगी। क्या महनत करनी पड़ेगी कि जहां चंद्रमा आपके कुंडली में बैठे हैं उसे आपको लगन बना लेना है। चंद्रमा मेश में बैठे हैं तो मेश को आप लगन बना लीजिए मेश को लगन बनाकर जो अंक जैसे लिखे हैं भीनाश्टक में जो आप देख रहे हैं जैसे मेश को छे मिले हैं मिथ्थुन को चार मिले हैं ऐसे वैसे ही आप लिखते चले जाएए जो भीनाश्टक का आँख है वही ना सर जो भीनाश्टक का आँख है वही आँख हैगा सिर्फ आप लगन को चेंज कर लेंगे छे साथ चार अब इसमें देखिए कि जिस भी राती में हमें सुनने बिंदो मिल रहे हैं जिसमें भी हमें सुनने मिल रहा है की बात नहीं कर रहे हैं अभी भीनाश्टक कि बात कर रहे हैं अभी त्रिक्वन को भूल जाएे त्रिकौन को ध्यान मत दिजें भीनाश्टक को देखिए तो भीनाश्टक की अंतरगत जिसमें भी rif चंद्रमा के रहने पर कोई सुभकार आप घर में नहीं करेंगे करहाँ कहा आपको संवारी मिल रहा है चाहनर नंबर आतार combined अपको नंभार यह नहीं है यह गैट कि आ एक मिल रहा है क्षट नमब राशी में आपको दो मिल रहा है लाए बामम बनासी में आपको दो मिल रहा है अर्था चार से नीचे करक में सी में दिश्चिक में और मील में इन रासियों में जब भी चंद्रमा हो तो आपको सुभकार अपने घर में नहीं करने हैं बिल्कुल बरजित है नहीं करना है तो नहीं करना है कि आप करते हैं तो हां फिर आपको समस्च्या देखने को निश्चित ही मिलेगी जैसे सुर्याष्टक में हम जहां सुर्य बैठे हैं वहां से हम नवंभाव से पिता को और सारी चीजों को देखते हैं वैसे ही चंद्राष्टक से हम जहां चंद्रमा बैठा हो जैसे जहां चंद्रमा बैठा हो से हम लगन बना लिए वहां से चतुर्थ भाव से हम माता के बारे में अपने भवन अथार भर के बारे में अस्थार के वारे में विचार करते हैं ठीक है तो चंद्रमा से जहां चंद्रमा आपका बैठा है वहां से चतुल्थ में हमें क्या आंक मिल रहा है एक मिल रहा है ठीक है अब इस एक को हम सोध्य पिंड से गुना करेंगे एक सोचोवन तो एक को गुना करेंगे तो एक सोचोवन ही है मिलेगा 151 154 अब इस 154 को हम 27 से भाग देंगे 154 को 27 से भाग देंगे पांच पॉइंट साथ जीपर पांच पॉइंट साथ जीपर पांच पॉइंट साथ आज लेशा स्वापी और सब्ति जीशा कि यहां पर चट्था नशत्र चल रहा है कि चट्था नशत्र कौन सा है कि अश्लेशा ना सर्ट करेंगे तो माता को कश्ट होगा जब इस नशत्र में सनी गोचर करेंगे तो माता को कश्ट होगा कि अच्छा नशत्र असलेशा है कैसे आजरा है पाद्र आध्रा अच्विनी भरनी कृतिका अश्विनी भरनी कृतिका अच्विनी वर्नी कृतिका आजराओ आप आप असलेशा कैसे पहुंच रहे हैं और गल्टी से बढ़ दिया अध्रा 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 स्वाथी सत्वीहा इन सब्सक्राइब इन नशत्रों में यदी सनी गोचर करेंगे तो उस वक्त आपकी माता को कष्ट होगा भवन संबंदित कष्ट होगा और अस्थान आपको चेंज करना हो ठीक है या बाहन संबंदित कष्ट हो सकता है इसका रूल क्या है रूल यही है कि चंद्राष्टक बर्ग के चतुर्थ भाव की बिन्दू को चंद्राष्टक बर्ग के चतुर्थ भाव की बिन्दू अथा जो अंक हमें मिल रहे हैं उस अंक को जो हमें चंद्र सोध्रपिंड मिलें चंद्र सोध्रपिंड से गुना कर 27 से भाग दें जो नचत्र आएगा उस नचत्र से क्रिकोन नचत्र में माता को, भवन को या कोई रोग आदी से आपको कश्ट होगा कोई रोग भी हो सकता है तो ही सनी चल कहा रहे हैं अभी सनी चल रहे हैं पुर्वा भाद्रपद में ठीक है आपदा स्वाती और सत्वीखा सत्वीखा से सनी निकले हैं ठीक है जैसे अभी गोचल में यादी हम जाएं तो सनी सप्रीखा में थे सनी सत्वीखा में रहेंगे छे पॉइंट चालीश से छे पॉइंट चालीश डिगरी से सनी सत्वीखा में होंगे अभी दोजार तेईस में सनी सत्वीखा नशत्र से गुजिदे हैं कि आपस्पश्ट के जे राहूल जी क्या आपकी माता जी को किसी भी प्रकार या भवन बाहान किसी इंसब संबंदित आपको पश्ट हुए है जीवन में या नहीं बताइए कब सर्ट है कब सब्सक्राइश नॉवंबर दोहजार तेईस के बाद से सब्सक्राइश नॉवंबर नॉवंबर में अस्थान उगर परवेतन हुआ है ना बताया नहीं था नहीं था नहीं सर जादा कुछ तो ऐसा नहीं है नोगर किरपा रही थोड़ा वह थलका भुलका वह तो तबियत खराब तो होना अलग की जोगे में ली सर उसमें एक मने अट्रिबूट्स कर दिया था ना अस्थान परवेतन हो गया ठीक है आगे आज चंद्रा अश्टक वर्ग तक ही रखते हैं कलकी कच्छा में हम मंगल अश्टक अर्थात मंगल की अश्टक वर्ग से समझेंगे उसके बाद गुद्ध्यक अश्टक वर्ग जिवाश्टक अश्टक वर्ग जो चंद्र के मंगल के उसके बाद जो समुधाइक अश्टक वर्ग है जिसमें पूरे अंग होते हैं चब शप्षटीस बीस बाईस चौवीस उस पर फिर बात करेंगे